हेलो my friends, हम आज अगर बात करें फेरामोन या जो रानी में जो पदार्थ होता है फेरामोन से संबंधित या रानी का पदार्थ, तो मधुमक्खियाँ जो होती हैं रानी पदार्थ रानी ही स्रावित करती है और जब ये पदार्थ निकलता है तो उसमें मुख्य रूप से मुख्य रसायन के रूप में trans one hydroxy two decenoic acid तथा trans nine hydroxy two enoic acid होते हैं। ये रानी के सिर में स्थित मैंडिबुलर ग्रंथियों से निकलकर सारे शरीर पर फैल जाते हैं। रानी के शरीर की सफाई करते समय कमेरियाँ उसे चाटती हैं और अन्य कमेरियाँ वर, वर्कर्स में इसको वितरित करती हैं। इसके अलावा रानी पदार्थ को खाने से कमेरियों के जनन अंग नहीं बढ़ पाते हैं और ये एक तरह से अपूर्ण मादाएँ ही रह जाती हैं। प्रजननांगों का विकास रोक देने हेतु ये काफ़ी हद तक रिस्पॉन्सिबल हैं, विशेषकर वर्कर्स बीज हेतु। ये मधुमक्खियाँ फिर सिर्फ मजदूरों जैसा कार्य कर सकती हैं। इसी तरह नर चूहे फेरामोन इस्तेमाल चूहियों की काम भावना भड़काने के लिए करते हैं। बड़े स्तनधारियों में फेरामोन की सक्रियता थोड़ी कम होती है, लेकिन इन्हें नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है। जो फेरामोन प्राय सभी जानवरों में पाए जाते हैं, ये ऐसे रसायन होते हैं जो एक ही प्रजाति के जानवरों पर प्रभाव उत्पन्न करते हैं। वैसे जब हम बात करें, शोधकर्ताओं ने इस तरह की बात किया है कि व्यक्तियों का जो पसीना है वो सूंघ कर अपना आ, मासिक धर्म को नियंत्रित करने हेतु भी इसका प्रयोग खासकर होता है। अध्ययन से यह भी पता चला है कि पुरुषों के पसीने से निरंतर संपर्क में जो रहने वाली स्त्रियां हैं उनके मासिक धर्म कभी भी अनियमित नहीं होते हैं। प्रयोगों से पता चला है कि गर्भाधान योग्य गाय यदि अपने नर साथी के मूत्र से उत्सर्जित हो रहे फेरोमोनों के संपर्क में आ जाती है तो तत्काल उसकी यौन इच्छा तीव्र हो उठती है। इसके विपरीत शहरों गांवों में आमतौर पर पाए जाने वाले रिसस बंदर की वोमेरोनल नेज़ल संरचना को यदि ढक दिया जाए तो उसकी काम भावना बिल्कुल समाप्त हो जाती है। यह स्पष्ट तौर पर नहीं कहा जा सकता है कि मनुष्य भी फेरामोन छोड़ते हैं या नहीं, किंतु प्रयोगों से यह साबित हो चुका है कि हमारे शरीर से निकलने वाले द्रवों से यह साबित हो चुका है कि हमारे शरीर से जो द्रव कुछ खास यौन रसायन होते हैं, जिन्हें एंड्रोस्टीन्स एवं कोपुलिन्स कहा जाता है, इन रसायनों का असर फेरामोन जैसे ही माना जाता है, जो कि अभी मैंने चर्चा किया, जो खास करके महिलाओं में मासिक धर्म को लेकर। एक प्रयोग के दौरान एक सिनेमा हॉल और विश्राम कक्ष की कुर्सियों पर मानव एंड्रोस्टीन्स का छिड़काव कर दिया गया तो पता चला कि महिलाएँ ऐसी कुर्सियों पर अधिक तत्परता से बैठी, पुरुष नहीं। अधिकांश विशेषज्ञों का मानना है कि इन सब प्रयोगों से फेरामोन की सक्रियता का संकेत मिलता है, उसकी पुष्टि नहीं होती, लेकिन कैलिफोर्निया स्थित एरोक्स कॉरपोरेशन में तो फेरामोन आधारित इत्रों का उन्नीस सौ चौरानवे से ही बाकायदा उत्पादन हो रहा है। एरोक्स के बनाए इत्रों की पश्चिमी देशों में अच्छी मांग है। ये इत्र मनुष्य की छठी इंद्रिय को उत्तेजित करने का दावा करते हैं। ऐसा इनके निर्माताओं का कहना है कि इनके इस्तेमाल करने वाला व्यक्ति स्वयं को सुरक्षित, आरामपूर्ण, सुखी एवं आत्मविश्वास से भरपूर पा जाता है। तो इस प्रकार से हम लोग अभी ये देख रहे थे मधुमक्खी पालन और विशेषकर ऐसे फेरामोन्स जो रानी छोड़ती है या रानी का पदार्थ। Thank you for watching.